नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi फ्रेंड्स, तो मैं आपका स्वागत करता हूं अपने इस 3 मार्च 2019 के current affairs में। देखिए, पूरे वीक मैं आपको सारी current affairs की इंपॉर्टेंट न्यूज़ बताता हूं। और देखिए, सैटरडे संडे को कुछ इस टाइप का हो जाता है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पीआईबी रिलीजेस नहीं रहती हैं। तो लास्ट वीक से मैंने क्या किया था कि जो हफ्ते के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट editorials होते थे ना, उनको मैं आपको समझाऊंगा। तो इस हफ्ते भी मैंने ये किया है, The Hindu के 5 इंपॉर्टेंट editorials मैं आपके सामने लेके आया हूँ। तो पहला एडिटोरियल है Hanoi hiccup. ये जो अभी सेकेंड मीटिंग हुई है मिस्टर किम जो कि नॉर्थ कोरिया के प्रीमियर हैं और मिस्टर ट्रंप जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं, उनके बीच में हुई है। इससे पहले जो हुई थी वो जून में हुई थी सिंगापुर में। तो इस मीटिंग में क्या हुआ इसके बारे में बात करेंगे। फिर एक Mohammad Javad Zarif, ये ईरान के फॉरेन मिनिस्टर हैं, इन्होंने अभी अभी रिज़ाइन कर दिया था। तो इनका रिजिग्नेशन को प्रेसिडेंट ने एक्सेप्ट नहीं किया है, तो अभी भी ये काम कर रहे हैं एज अ फॉरेन मिनिस्टर। तो ऐसी क्या सर्कमस्टांसेस आई कि इन्होंने रिज़ाइन कर दिया और उससे क्या रिलेशन है वर्ल्ड अफेयर्स का, इंडियन अफेयर्स का, उसको हम लोग थोड़ा सा एनालाइज करेंगे। फिर FATF financial action task force ने बोला है कि अगर Pakistan ने प्रॉपर कदम नहीं लिए तो अक्टूबर 2019 तक उसको ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। ग्रे लिस्ट में वो ऑलरेडी है। तो पूरे इशू को देखेंगे जून 2018 से इसको स्क्रैम्बल करते हुए। फिर अभी अभी एक ऑर्डिनेंस आया है जिसमें बोला गया है कि सारी अनरेगुलेटेड डिपॉजिटरी schemes को बैन कर दिया गया है। तो उस ऑर्डिनेंस के थ्रू कैसे गरीब लोगों के हितों को देखा जाएगा, इसकी बात की गई है। और फिर Decolonising Chagos, Chagos archipelago Indian Ocean में एक ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है जिसमें डियागो गार्सिया सबसे बड़ा आइलैंड है जहाँ पे यूएस का मिलिट्री बेस है। तो मॉरिशस क्लेम कर रहा है कि ये जो आर्किपेलागो है, शागोस आर्किपेलागो, ये उसकी टेरिटरी है, जबकि ब्रिटेन का कहना है कि नहीं, ये उसकी टेरिटरी है। तो ये पूरे इशू को देखेंगे। अभी अभी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की रूलिंग आई है जिसके चलते इस पर बहस थोड़ी सी बढ़ गई है। अब हम बात करेंगे Hanoi hiccup की। देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, Hanoi वियतनाम में मिस्टर ट्रंप और मिस्टर किम की मीटिंग चल रही थी। तो देखिए, शुरुआत में जो मीटिंग चल रही थी और जो कॉन्फिडेंस था काफ़ी हाई था, लोग बोले थे कुछ बहुत कॉन्क्रीट इससे निकल के आए थे, एक्सपर्ट्स बहुत ज़्यादा पॉजिटिव थे इस मीटिंग के बारे में। फिर एकदम से क्या हुआ कि मीटिंग एकदम एब्रप्टली एंड हो गई, एकदम से मीटिंग ख़त्म हो गई। और फिर हुआ ये कि ये देखा गया कि मीटिंग का जो वेन्यू था वहाँ से दोनों, मतलब मिस्टर किम का जो काफिला था और मिस्टर ट्रम्प का जो काफिला था वो वहाँ से निकल के चला गया, ठीक है, एकदम से। और जो लंच था ना, वो लंच भी कैंसिल कर दिया गया और एक डॉक्यूमेंट को फाइनलाइज किया गया था, उसकी साइनिंग सेरेमनी थी, वो साइनिंग सेरेमनी भी कैंसिल हो गई। तो एकदम से सब कुछ बहुत पॉजिटिव लग रहा था और एकदम से मीटिंग एब्रप्ट एंड पे आ गई।
अब देखिए मिस्टर ट्रंप के साथ एक अक्सर कर होता रहता है। मिस्टर ट्रंप के, के जो प्रेसिडेंशियल टेन्योर है उसमें कई बार ऐसा देखा गया है कि जब उनको लगता है कि इस मीटिंग में कुछ प्रॉपर आउटकम नहीं निकल रहा तो वो बीच में छोड़ के निकल जाते हैं विदाउट एनी फॉर्मल प्रोसीजर। तो कुछ ऐसा यहाँ पे भी होता नज़र आया है। तो मैं उसके बाद हुआ क्या कि जब जब वो आपके मिस्टर ट्रंप वहाँ से निकल के चले गए तो एक प्रेस ब्रीफिंग दी उन्होंने। ऑब्वियसली बात है, क्लोजिंग न्यूज़ कॉन्फ्रेंस होता है जब भी कोई इवेंट खत्म होता है तो आप मीडिया को एड्रेस करते हैं दोनों लीडर्स। तो मिस्टर प्रेसिडेंट जो ट्रंप जी हैं उन्होंने एक प्रेस ब्रीफिंग दी और उसके बाद वो दो घंटे पहले ही शेड्यूल से अपना प्लेन पकड़ के वापस चले गए वॉशिंगटन। मिस्टर किम का जो होटल था, लॉकडाउन होटल है, पूरा बुक कर रखा है उनके लिए, तो वो उसमें ही रहे हैं। और कहा जा रहा है कि वो टॉप वियतनामीज लीडर्स से मिलने के बाद दो दिन बाद फिर वो अपनी ट्रेन के थ्रू, यानी कि अपनी आर्मर ट्रेन के थ्रू चाइना होते हुए कोरिया जाएंगे। यानी अभी वो वियतनाम है, वियतनाम से ट्रेन पकड़ के चाइना से होते हुए वो आपका नॉर्थ कोरिया चले जाएंगे। अब यहाँ पे ऐसा हुआ क्या कि ये सब प्रॉब्लम आई। दूसरी बात ये थी फ्रेंड्स कि जब सिंगापुर वाली मीटिंग हुई थी ना, तो सिंगापुर वाली मीटिंग के बाद एक प्रॉपर वो बन गया था कि हाँ भाई आगे हमें मीटिंग करनी है, सेकंड मीटिंग। तो अब ये सेकंड मीटिंग Hanoi वियतनाम में हुई है, लेकिन इसके बाद तीसरा वेन्यू क्या होगा इस पे अभी कोई भी डिसीजन नहीं आया है, ना ही कोई तीसरी मीटिंग फिक्स हुई है मिस्टर ट्रंप और मिस्टर किम के बीच में। अब बात यह आई है कि मिस्टर ट्रंप ने से जब पूछा गया कि एकदम से इस मीटिंग के अब्रप्ट एंड होने का कारण क्या है, तो मिस्टर ट्रंप ने बोला है कि जो नॉर्थ कोरिया के मिस्टर किम है, इनका ये बोलना है कि North Korea without complete elimination of nuclear arsenal को कमिट किए बिना ही चाहता है कि यूएस उसके ऊपर से सैंक्शंस हटा दे। देखिए ये मीटिंग इसलिए हो रही थी क्योंकि यूएस चाहता है और साउथ कोरिया चाहता है कि नॉर्थ कोरिया ने जो ज़बरदस्त न्यूक्लियराइजेशन कर रखा है, इतने सारे न्यूक्लियर वेपन्स रख रखे हैं, उसको डी न्यूक्लियराइज किया जाए परमानेंटली। नॉर्थ कोरिया क्या चाहता है कि भैया ये जो हमारे ऊपर आपने इकोनॉमिक सैंक्शंस लगे हैं इनको हटाइए, हमारी इकोनॉमी इससे बहुत सफ़र कर रही है, हमारे लोग भूखे मर रहे हैं। तो ये दोनों तरफ के हित हैं। अब प्रॉब्लम यहाँ पे सिर्फ एक आ रही है कि पहले स्टेप कौन उठाएगा। प्योंगयांग जो कि नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है, नॉर्थ कोरिया का ये बोलना है, देखिए अभी तक क्या है, नॉर्थ कोरिया के जो पास जो भी न्यूक्लियर आर्सेनल आया है, जो भी वेपन्स आए हैं, वो डिकेड्स तक इसने अपने आप को मिलिटराइज किया है, उस पर एक्सपेंडिचर किया है, तब जाके आज वो इतने वेपन्स बना पाया है नॉर्थ कोरिया। यूएसए क्या कह रहा है कि आप कमिट करिए कंप्लीटली, आप अपने आप को डीन्यूक्लियराइज करेंगे, ठीक है। नॉर्थ कोरिया कह रहा है कि आप हमारे ऊपर से सैंक्शंस हटाइए, लेकिन दोनों पार्टी चाह रही है कि अगला पर्सन पहले स्टेप ले, ठीक है। और यहाँ पे प्रॉब्लम आके फंस जा रही है। प्योंगयांग ये चाह रहा है कि सारे सैंक्शंस पहले लिफ्ट हो जाएं और उसके बाद वो कमिटमेंट करेंगे डीन्यूक्लियराइजेशन की तरफ, जबकि प्योंगयांग का अलग स्टैंड है। प्योंगयांग कह रहा है कि हमारे ऊपर से आप इकोनॉमिक सैंक्शंस हटाइए पार्शली, हम भी थोड़ा-थोड़ा करके अपने आप को डीन्यूक्लियराइजेशन शुरू करेंगे। तो ये प्रोसेस पूरी एग्जैक्टली तरीके से किस तरीके से होगा, इस बात पे बहस छिड़ गई और कोई एक प्रॉपर फाइनल स्टैंड निकल नहीं पाया मिस्टर किम के बीच में और मिस्टर ट्रंप के बीच में, इसलिए मीटिंग एब्रप्टली एंड हो गई, ठीक है। फिर जब वहां पे मीडिया ब्रीफिंग हुई, रिपोर्टर्स ने मिस्टर किम जो कि नॉर्थ कोरिया के प्रीमियर हैं उनसे पूछा कि क्या आप डीन्यूक्लियराइज करने को तैयार हैं, क्या आप अपने न्यूक्लियर वेपन्स हटाने के लिए तैयार हैं? तो मिस्टर किम ने जवाब दिया, अगर मैं नहीं तैयार होता तो मैं यहाँ क्यों आता, मतलब मैं तैयार हूँ, ठीक है। तो मिस्टर किम भी चाह रहे हैं कि हमारे ऊपर से इकोनॉमिक सैंक्शन हटे, हम डीन्यूक्लियराइज होने को तैयार हैं, और मिस्टर ट्रंप भी चाह रहे हैं कि ये डीन्यूक्लियराइज हो। तो बात सारी यहाँ पे अड़ रही है आके कि कैसे होगा ये। अब यूएस का ऑफिशियल स्टैंड क्या बोलता है कि काफ़ी प्रोग्रेस हुई है Hanoi में, लेकिन एग्रीमेंट में अभी हमको बहुत समय लगता नजर आ रहा है, क्योंकि यूएस का यह कहना है कि नॉर्थ कोरिया चाहता है कि सैंक्शंस को पूरी तरीके से हटाया जाए और सैंक्शंस को हम पूरी तरीके से अभी हटा नहीं सकते, ऐसा यूएस बोल रहा है। अभी जो मिस्टर किम हैं वो क्या कह रहे हैं यूएस प्रेसिडेंट से कि हम अपनी Yongbyon nuclear scientific research centre को बंद कर देंगे, इसके बदले में आप हमारे ऊपर से सारे सैंक्शंस हटाइए। तो यूएस का कहना है कि आप केवल अपना Yongbyon nuclear scientific research centre बंद कर रहे हैं, उसके अलावा भी आपके पास बहुत सारे वॉर हेड्स है, मिसाइल्स है, वेपन सिस्टम है, आपके बहुत सारे hidden nuclear fuel production sites हैं आपकी कंट्री में, उनका क्या? आप कह रहे हो कि आप केवल इस Yongbyon nuclear scientific research centre को बंद कर दोगे और हम आपके ऊपर से सारे इकोनॉमिक सैंक्शंस हटा लें, तो हम ऐसा कैसे करेंगे? तो नॉर्थ कोरिया ने यह ऑफर किया और यूएस ने इस बात को रिजेक्ट कर दिया। यूएस का कहना है कंप्लीट डीन्यूक्लियराइजेशन, आप पूरा कमिटमेंट करिए कि आप पूरे वेपन्स हटाएंगे, और ये कमिटमेंट प्योंगयांग ने अब तक नहीं किया है। तो प्योंगयांग ने कहा था कि ये वाला रिसर्च सेंटर जो कि इनका सबसे बड़ा रिसर्च सेंटर, देखिए इस रिसर्च सेंटर के लिए भी कब मान जाना नॉर्थ कोरिया के लिए बड़ी बात थी, क्योंकि जल्दी नॉर्थ कोरिया इसको भी मानने वाला था नहीं, बट फिर भी नॉर्थ कोरिया मान रहा है। लेकिन यूएस का क्या कहना है कि भाई आप पूरा डीन्यूक्लियराइजेशन कमिट करिए। अब देखिए यूएस की बहुत हमेशा से ये पॉलिसी रही है कि नॉर्थ कोरिया के केस में तब तक सैंक्शंस, इकोनॉमिक सैंक्शंस वहां से लिफ्ट नहीं किए जाएंगे जब तक कंट्री पूरी तरीके से कमिट नहीं करती है कि भाई वेरीफिएबल कंप्लीट डीन्यूक्लियराइजेशन करेंगे और इरिवर्सिबल डीन्यूक्लियराइजेशन करेंगे। इरिवर्सिबल डीन्यूक्लियराइजेशन का मतलब क्या है कि जो भी आपके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको न्यूट्रलाइज कर दिया जाएगा, वो आपके पास से हटा दिए जाएंगे, आपके पास से न्यूक्लियर वेपन्स बनाने की टेक्नोलॉजी को हटा दिया जाएगा, आप फिर न्यूक्लियर वेपन्स नहीं बनाओगे, ठीक है। लेकिन मिस्टर ट्रंप ने इस पॉलिसी को नहीं माना। मिस्टर ट्रंप ने कहा कि वो फिर भी कुछ हद तक मिस्टर किम के साथ निगोशिएट करने को तैयार हैं। कुछ बहुत अच्छी चीज़ें भी हुई हैं इस मीटिंग में। जब मीडिया रिपोर्टर्स ने दोनों से पूछा, मिस्टर ट्रंप से भी पूछा, मिस्टर किम से भी पूछा कि क्या आप एक लायजन ऑफिस खोलना चाहेंगे नॉर्थ कोरिया में यूएस एम्बेसी का, और क्या नॉर्थ कोरिया अपनी नॉर्थ कोरियन एम्बेसी का एक लाइजन ऑफिस खोलना चाहेगा वॉशिंगटन में, तो दोनों लोगों ने बोला हाँ हम खोलना चाहेंगे। तो ये एक बहुत welcome stand है फ्रेंड्स, क्योंकि ये दोनों नेशंस हमेशा से दुश्मन रहे हैं, तो एक लाइजन ऑफिस खोलना एक दूसरे कंट्री में यही एक बहुत बड़ा welcome step है।
ठीक है। प्लस मिस्टर किम के साथ प्रॉब्लम ये है फ्रेंड्स कि जो कुछ भी प्योंगयांग के पास है वो उसकी मिलिट्री सक्सेस ही है, जो उसने मिसाइल्स बनाई है, न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं कि नहीं है अभी कुछ पक्का नहीं है, पर जो भी उसके पास बम है, टेक्नोलॉजी है, मिलिट्री वेपन्स हैं, ठीक है, मिसाइल्स हैं, ये सब जो चीज़ें भी हैं आपकी प्योंगयांग के पास, पिछले कई डिकेड से प्योंगयांग ने बस इनको ही डेवलप किया है। ना वहाँ पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है, ना किसी तरीके से रिसर्च एंड साइंटिफिक डेवलपमेंट हुआ, कुछ नहीं हुआ। वहाँ की जनता आज भी भूखी मर रही है। एक सैटेलाइट इमेज दिखाई गई थी कुछ साल पहले जिसमें देखा गया था कि साउथ पूरा पूरा साउथ कोरिया पूरा चमक रहा है रात को और नॉर्थ कोरिया में बिल्कुल अंधेरा पड़ा हुआ है, क्योंकि वहाँ पे बिजली तक नहीं पहुंची है हर जगह पे, ठीक है। तो इतना अंडर डेवलपमेंट है वहाँ पे, तो प्योंगयांग ने केवल मिलिट्री को ही डेवलप किया है। और आज की डेट में अगर यूएस उससे बोलेगा कि आप अपनी पूरी मिलिट्री जो स्ट्रेंथ है उसको खत्म कर दे, सब कुछ डीन्यूक्लियराइज कर दे, तो प्योंगयांग इसको जल्दी मानने वाला है नहीं। तो यहाँ पे बात आके थोड़ी सी अड़ गई है, थोड़ी कसामसी हो गई, लेकिन फिर भी नियर फ्यूचर में कुछ सॉल्व होता नजर आएगा, क्योंकि कुछ हद तक तो बातें देखिए आगे बढ़ी हैं, ठीक है ना। थोड़ा बहुत नॉर्थ कोरिया यील्ड करने को तैयार हो रहा है, थोड़ा बहुत यूएस यील्ड करने को तैयार हो रहा है, तो हो सकता है आगे कुछ अच्छा होने वाला हो। प्लस अब जैसा कि आपको पता है कि ट्रंप जी, हो सकता है कि जो नेक्स्ट प्रेसिडेंट आएंगे ट्रंप के बाद, क्योंकि ट्रंप जी का 2020 में दोबारा जीतना तो बहुत ही मुश्किल लग रहा है, तो हो सकता है वो नेक्स्ट प्रेसिडेंट कुछ अलग कर पाएँ या कुछ अलग तरीके से देखें या नॉर्थ कोरिया को कुछ ज़्यादा कंसेशंस दे दें, वो बात की बात है। लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स यहाँ पे दूसरे एस्पेक्ट्स को भी लेके आ रहे हैं। देखिए जो नॉर्थ कोरिया के जो लीडर है मिस्टर किम, इनके जो ह्यूमन राइट्स का जो ट्रैक रिकॉर्ड है बहुत गंदा है, बहुत ज़बरदस्त ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस हुए हैं। इनको जो प्रिजन्स कैंप्स है, डिसीडेंट्स जो भी इनकी गवर्नमेंट के खिलाफ बोला उसको या तो जेल में डाल दिया गया है या उसको एग्जीक्यूट कर दिया गया है। मीडिया वहाँ पे है नहीं, ना कोई रिलीजियस फ्रीडम है, ना कोई राइट टू स्पीच है, ठीक है। ऐसे ऐसे फैमिन्स आते हैं कि हज़ारों की तादाद में लोग मर जाते हैं और तब भी गवर्नमेंट उनके खाने पीने की बजाय मिलिट्री में पैसा ख़त्म करती रहती है। फिर बहुत सारे गवर्नमेंट और मिलिट्री ऑफिशियल्स को सीधे सीधे एग्जीक्यूट कर दिया जाता है। मिस्टर किम ने खुद अपने अंकल को एग्जीक्यूट कर दिया, एक असैसिनेशन ऑर्डर दे दिया अपने हाफ ब्रदर का मलेशियन एयरपोर्ट पे। तो बहुत ज़बरदस्त ह्यूमन राइट एब्यूजेस के जो चार्जेस हैं वो लगे हुए हैं मिस्टर किम के ऊपर। तो इन चार्जेस पे कोई भी अपनी बात को लेके नहीं आ रहा, तो इस बात पे एक्सपर्ट्स ने थोड़ी राय मतलब उठाई है। और प्लस मिस्टर ट्रम्प का तो ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो कई बार किसी भी इंपॉर्टेंट मीटिंग से बीच में उठ के खड़े हो जाते हैं, तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हुआ। तो फाइनली क्या होगा ये बाद में देखा जाएगा। ये था कि देखिए सिंगापुर समिट जो हुई थी जून में, उससे ये समिट किस तरीके से अलग है, तो उससे समिट इस तरीके से अलग है फ्रेंड। जून 2018 में जो सिंगापुर की समिट हुई थी उसमें नॉर्थ कोरिया और साउथ ये यूएस के बीच में प्रॉपर एक समझ में आ रहा था कि यहाँ पर सच में कुछ ग्राउंड पे हो रहा है, और वहां पे एक डिक्लेरेशन कर दिया गया था कि हम फिर से मिलेंगे। और उसके बाद नॉर्थ कोरिया ने कंप्लीट फ्रीज लगा दिया अपने न्यूक्लियर मिसाइल टेस्ट पे, एक रिकंसिलिएटरी गेस्चर की तरह। तो नॉर्थ कोरिया ने अपने न्यूक्लियर और मिसाइल टेस्ट बंद कर दिया और नॉर्थ कोरिया ने सोचा कि यूएस इसके बदले में कुछ करेगा और यूएस फॉर्मल डिक्लेरेशन करेगा कि भाई 1950 से 1953 का तो जो कोरियन वॉर है ना, जो कि नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में लड़ा गया था, वो खत्म माना जाएगा, उसको उसका फॉर्मल एंड माना जाएगा। बट इसका डिक्लेरेशन यूनाइटेड स्टेट्स ने किया नहीं। पर यह कहा जा रहा है कि नियर फ्यूचर में बहुत जल्दी ही यूनाइटेड स्टेट्स इसका डिक्लेरेशन करेगा। Plus South Korea North Korea में भी रिलेशंस थोड़े इंप्रूव होते नजर आ रहे हैं, तो हो सकता है आने वाले टाइम में कुछ अच्छी न्यूज़ आए और ये जो नॉर्थ कोरिया जो पूरी दुनिया से सेक्लूडेड है ये थोड़ा ओपन हो, थोड़ा और लिबरल हो, थोड़ा डेमोक्रेसी की तरफ आगे बढ़े। ठीक है, फिर हम अगले आर्टिकल के बाद आते हैं फ्रेंड्स, ये भी हिंदू में छपा है, the deal maker on resignation and reinstatement of Mohammad Javad Zarif. अब देखिए जो मोहम्मद जवाद आरिफ हैं ये ईरान के फॉरेन मिनिस्टर हैं, इन्होंने क्या किया कि इंस्टाग्राम पे अपना रेजिग्नेशन पोस्ट कर दिया। ठीक है, और इंस्टाग्राम पे जब इन्होंने अपना रेजिग्नेशन पोस्ट किया तो वहाँ के लोग नाराज़ हो गए, क्योंकि देखिए जवाद आरिफ जी की ईरान के लोगों में काफ़ी पहचान है, ईरान में बहुत बड़ा सेक्शन ऐसा है जो इनको मानता है। ठीक है, अब बात ये आती है कि जब इन्होंने अपना रेजिग्नेशन अनाउंस किया तो जो प्रेसिडेंट है हसन रूहानी, उन्होंने उनके रेजिग्नेशन को एक्सेप्ट नहीं किया, यानी कि उन्होंने उनको बोला कि आप फॉरेन मिनिस्टर की तरह ही काम करेंगे, हम आपके रेजिग्नेशन को एक्सटेंड नहीं कर रहे हैं। अब देखिए कि ये ऐसी क्या सर्कमस्टांसेस आई कि ये ज़रीफ जी ने रिजाइन किया। तो देखिए बात ये है फ्रेंड्स, 2015 की ईरान की न्यूक्लियर डील आपको पता है पी फाइव प्लस वन यानी जो परमानेंट मेंबर्स हैं प्लस जर्मनी ने मिलके बहुत सालों तक, दो तीन चार पाँच साल तक ये बहस चली थी ईरान के साथ, आपके वो चले थे, मीटिंग्स चली थी और उसका एक प्रॉपर न्यूक्लियर डील निकल के आई थी 2015 में, जिसमें बोला गया था कि यूएस ईरान के ऊपर से इकोनॉमिक सैंक्शन हटा देगा और ईरान अपने सारे न्यूक्लियर प्रोग्राम्स को बंद कर देगा, और ईरान ने बंद कर दिए थे। लेकिन मिस्टर ट्रंप तो मिस्टर ट्रंप है, जैसे मिस्टर ट्रंप 2016 में इलेक्ट होकर आए उन्होंने बोला कि मैं ईरान के साथ हुई इस न्यूक्लियर डील को मानता ही नहीं हूँ, और वो उस डील से बाहर निकल गए। ठीक है, यानी पूरी करी कराई मेहनत बराक ओबामा की और बाकी कंट्रीज की उन्होंने पानी फेर दिया। लेकिन फिर भी अंडर प्रेशर उन्होंने एक टेम्परेरी रिलीफ दी ईरान को और कहा कि आठ कंट्रीज के साथ ईरान ट्रेड कर सकती है, और उन आठ कंट्रीज में एक इंडिया भी है, इसलिए इंडिया भी ईरान के साथ प्रॉपर तरीके से ट्रेड कर पा रही है, उसमें इन्वेस्टमेंट कर पा रही है। ठीक है, एक चाह चाबहार पोर्ट जो कि ईरान में डेवलप हो रहा है उसको इंडिया ही कर रहा है, हालांकि उसकी स्पीड बहुत कम है। लेकिन फिर भी इन आठ कंट्रीज के साथ भले ही परमिशन दी है ईरान को ट्रेड करने की, लेकिन तब भी इन इकोनॉमिक सैंक्शंस का ईरान पे ज़बरदस्त असर हो रहा है और ईरान की करेंसी वीकेन हो रही है, वहाँ पे इन्फ्लेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, ये सब चीज़ें हो रही हैं। अब देखिए जो ये मिस्टर ज़रीफ का रेजिग्नेशन आया है ना फ्रेंड्स, ये इनके गवर्नमेंट के अंदर की डिप्लोमेसी को, फूट को बताता है। इनके गवर्नमेंट के अंदर भी लड़ाई हो रही है, यानी ईरानियन गवर्नमेंट के अंदर भी दो सेक्शंस बन गए हैं। एक सेक्शन है आपका हार्ड लाइनर और एक सेक्शन है आपका मॉडरेट। हार्ड लाइनर मतलब कट्टर विचारधारा वाले कंजर्वेटिव्स, मॉडरेट्स मतलब जो थोड़े से एडवांस्ड है। ये जो मिस्टर ज़रीफ है ना, ये मॉडरेट ग्रुप को बिलोंग करते हैं। इन हार्ड लाइनर्स का क्या बोलना है, ये हार्ड लाइनर्स शुरू से ही स्केप्टिकल थे। ये जो आपकी यूएस के साथ न्यूक्लियर डील हो रही थी ना ईरान की, ये इसके अगेंस्ट थे। इनका ये कहना था कि ईरान बड़ी मुश्किल से न्यूक्लियर वेपन्स बना रहा है, ईरान को न्यूक्लियर वेपन्स बनानी चाहिए। ठीक है, मॉडरेट्स का क्या कहना था कि पूरी दुनिया के साथ मिलकर बनो, न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम को छोड़ो और इकोनॉमिक सैंक्शंस अपने ऊपर से हटाओ, फाइनेंशियल डेवलपमेंट करो। ठीक है, तो हार्ड लाइनर्स और मॉडरेट्स के बीच की जो डिबेट है ना, वो काफ़ी डेकेड से चली आ रही है ईरान में।
अब जब मिस्टर ट्रंप ने इस न्यूक्लियर डील को ख़त्म कर दिया ना, तब इन हार्ड लाइनर्स को एक मौका मिल गया। हार्ड लाइनर्स उस समय बोलने लगे कि देखिए क्या फ़ायदा हुआ, यूएस यूनिलैटरली विड्रॉ कर गया यहाँ से, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी फ्रेंड्स मॉडरेट्स ये बोल रहे हैं कि नहीं, हमको वेस्ट के साथ मिलके चलना चाहिए, क्योंकि भले ही यूएस विड्रॉ कर गया और यूरोपियन यूनियन की बहुत सी कंट्रीज हैं जो कि अभी भी ईरान को सपोर्ट कर रही हैं। यूरोपियन यूनियन की बहुत सी कंट्रीज ने मिस्टर ट्रंप को समझाने की कोशिश की है कि आप बड़ी मुश्किल से न्यूक्लियर डील साइन हुई है, आप इस तरीके से न्यूक्लियर डील से विड्रॉ मत करिए। बट मिस्टर ट्रंप तो मिस्टर ट्रंप है, वो कर गए विड्रॉ। इवन मिस्टर ट्रंप को डोमेस्टिकली यूएस के अंदर से भी बहुत रेजिस्टेंस आया था इस न्यूक्लियर डील को ना खत्म करने का, और मिस्टर ट्रंप ने इस बात को माना नहीं। चलिए वो एक अलग बात है, ठीक है। तो अभी क्या हुआ कि मिस्टर ज़रीफ को कुछ इस तरीके से लगा जा रहा था कि इनको बॉयकॉट किया जा रहा है इंटरनल गवर्नमेंट फंक्शनिंग में, यानी इंटरनल गवर्नमेंट फंक्शनिंग में इनको ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा है। इसका एक विजिबल पार्लेंस ये था कि एक जो ईरान के प्रेसिडेंट है बशर अल असाद, जो कुछ दिन पहले तेहरान गए थे ईरान की राजधानी में, वहाँ जाके ईरानी अथॉरिटीज से मिले, फिर वहाँ के सुप्रीम लीडर हैं ईरान के अयोटल्ला अली खेमेनई, उनसे मिले वो। लेकिन इनको मिस्टर ज़रीफ को उनसे नहीं मिलने दिया गया। तो मिस्टर ज़रीफ को ऐसा लग रहा था कि थोड़ा सा सेग्रीगेट किया जा रहा है गवर्नमेंट की फंक्शनिंग में। तो इस बात पर नाराज होकर मिस्टर ज़रीफ ने सीधे सीधे बोला, पब्लिकली रिजाइन किया। पब्लिकली रिजाइन करके उन्होंने दिखाया कि मैं एक स्ट्रांग डिप्लोमेट हूँ, अगर आप मुझे इस तरीके से हटाओगे तो मैं आपके लिए काम ही नहीं करूंगा। और एक तरीके से पब्लिक के अंदर इसका गुस्सा था और प्रेसिडेंट ने उनके इस रेजिग्नेशन को एक्सेप्ट ही नहीं किया। और देखिए प्रेसिडेंट रूहानी ने जो रिजेक्ट किया है ना उनका, एक तरीके से ये एक बहुत अच्छा स्टेप है, क्योंकि प्रेसिडेंट रूहानी भी जानते हैं कि जो मिस्टर ज़रीफ है बहुत काबिल इंसान है, वेस्ट के लीडर्स के साथ इनकी बहुत अच्छी पकड़ है, तो मिस्टर ज़रीफ की ज़रूरत है मिस्टर रूहानी को, इसलिए उन्होंने उनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं किया। और देखिए बात यह है ना फ्रेंड्स कि देखिए यूरोपियन की यूरोपियन यूनियन की बहुत बड़ी कंट्रीज जैसे फ्रांस, जर्मनी और यूके, ये लोग इस फेवर में नहीं थे कि यूएसए न्यूक्लियर डील से विड्रॉ करे, बट फिर भी यूएसए न्यूक्लियर डील से विड्रॉ कर गया। उसके बाद भी यूएसए की मर्जी के खिलाफ जाके जर्मनी, फ्रांस और यूके ने एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाया गया है जिसके थ्रू ये ईरान के साथ अपने ट्रेड को फैसिलिटेट कर रहे हैं। यूएस इस बात से नाराज जरूर है, लेकिन फिर भी ये आगे बढ़ रहे हैं डिस्पाइट यूएस सैंक्शंस। यानी भले ही यूएस ने सैंक्शंस लगा रखा है, लेकिन तब भी जर्मनी, फ्रांस और यूके मिलके इन्होंने एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाया है ट्रंप की विशेष के अगेंस्ट जाके, ताकि ईरान से ट्रेड फैसिलिटेट किया जा सके। अब देखिए अगर इस स्पेशल पर्पस व्हीकल को ठीक से ऑपरेट करना है, ठीक से काम करना है, तो फिर ईरान को जो international financial action task force है ना, FATF के जो रूल्स है ना, इंटरनेशनली एक्सेप्टेड रूल्स है ना, उनसे अबाइड करना पड़ेगा।
और उनसे अबाइड करने के लिए जो लोकल ईरानियन लॉज है ना, वो ईरान के एक्सपीडियंसी एक्सपीडियंसी काउंसिल और पार्लियामेंट में पेंडिंग है। यानी कि FATF को मानने के लिए जो डोमेस्टिक लॉ है वो अभी ईरान के एक्सपीडियंसी काउंसिल में और पार्लियामेंट में पेंडिंग है। और पार्लियामेंट में पेंडिंग क्यों है? क्योंकि इनकी पार्लियामेंट में बड़ी ज़बरदस्त बहस चल रही है मॉडरेट्स के बीच में और हार्ड लाइनर्स के बीच में कि भाई इन एक्सपीडी ये जो आपके FATF के रूल्स को मानने वाली बात है, इसको एक्सेप्ट किया जाए या एक्सेप्ट ना किया जाए। हार्ड लाइनर्स का कहना है कि हमने पहले ही न्यूक्लियर डील को एक्सेप्ट करके गलती की थी, अब इसको एक्सेप्ट हमें नहीं करना है। मॉडरेट्स का ये कहना है कि ये यूरोपियन कंट्रीज, जर्मनी, फ्रांस और यूके बहुत बड़ी कंट्रीज हैं, इनके साथ हमको मिल के चलना चाहिए क्योंकि कभी ना कभी यूएस भी हमारे साथ आ ही जाएगा। देखिए ट्रंप जी का क्या है, 2016 में प्राइम प्रेसिडेंट बने हैं वो, 2020 में उन्होंने हारना ही हारना है जिस हिसाब से उनके हालात चल रहे हैं। तो जो दूसरे प्रेसिडेंट आएंगे पूरे चांसेस है कि वो आते ही इस न्यूक्लियर डील को फिर से वैलिडेट कर देंगे। इसलिए जो ईरान के लोकल मॉडरेट्स हैं उनका ये बोलना है कि हमको अपनी इस न्यूक्लियर डील को ऑनर करना चाहिए और ये जो नया स्पेशल पर्पस व्हीकल बना है जिसके थ्रू ये FATF rules को हम अपनी पार्लियामेंट में पास करा रहे हैं, ये पास होने चाहिए, इनको लॉ बनाना चाहिए। तो इस चक्कर में हार्ड लाइनर्स और मॉडरेट्स के बीच में एक बहस चल रही है और उस चलते जब मिस्टर ज़रीफ जो कि एक मॉडरेट हैं, इन्होंने रिजाइन किया तो हसन रूहानी जी ने उनके रेजिग्नेशन को मना कर दिया। तो अभी भी ये बहस चल रही है, अब ये बहस आगे किस तरफ जाएगी ये हमको पता नहीं है, लेकिन भले ही यूएस के मिस्टर ट्रंप ने गलती की और न्यूक्लियर डील से निकल के ईरान को ये गलती नहीं करनी चाहिए। 2019 आ ही चुका है, 2020 में फिर से यूएस में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होंगे और प्रेसिडेंट ट्रंप के ऊपर और आने वाले प्रेसिडेंट के ऊपर ये प्रेशर पड़ेगा कि उस न्यूक्लियर डील को रिन्यू किया जाए ईरान के साथ। ठीक है, फिर हम बात करेंगे फ्रेंड्स, एक और आपका ये एडिटोरियल छपा है, terror timeline on FATF advisory to Pakistan. अब इसमें क्या है भाई कि देखिए फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, थोड़ा बैकग्राउंड देख लेते हैं। जून 2018 की बात है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने Pakistan को ग्रे लिस्ट में डाला। इस ग्रे लिस्ट में डाला क्योंकि United States, United Kingdom, Germany और फ्रांस ने बोला कि आप Pakistan को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में डालिए क्योंकि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फंडिंग गाइडलाइंस को बार बार Pakistan वायलेट कर रहा है। और Pakistan का ऐसा नहीं था कि पहली बार 2018 में उसको ग्रे लिस्ट में रखा गया हो, 2012 से लेकर 2015 तक भी वो इस ग्रे लिस्ट में रहा है। और केस क्या है Pakistan के अगेंस्ट में कि Pakistan UN ban terror groups, UN ने जिन जिन टेरर ग्रुप्स को बैन कर रखा है जैसे तालिबान, हकानी नेटवर्क, जैश ए मोहम्मद, लश्कर ए तैयबा, जमात उद दावा, फलाह ई इंसानियत फाउंडेशन और फिर जो हाफिज सईद और मसूद मसूद अजहर जैसे जो टेररिस्ट है उनको सपोर्ट कर रहा है।
ठीक है, तो इस बेसिस पे Pakistan से बोला गया है कि आप इनके खिलाफ एक्शन लीजिए। Pakistan ने एक्शन नहीं लिया तो उसको ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया 2018 में। ये मौलाना मसूद अजहर वही है फ्रेंड्स जिसको जब हमारा प्लेन हाईजैक हुआ था एयर इंडिया के, उसके बदले में, पैसेंजर्स के बदले में इसको छोड़ा गया था। और अब देखिए क्या तरखाट मचा रखा, अभी पुलवामा अटैक भी हुआ है। तो जब पुलवामा अटैक हुआ ना, तो सीधे सीधे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पुलवामा अटैक को क्रिटिसाइज किया और साथ साथ फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने एक टेन पॉइंट की advisory इशू की Pakistan की, जिसमें उन्होंने प्रॉपर तरीके से Pakistan को बताया कि अगर आपको हमारी ग्रे लिस्ट से निकलना है, और ग्रे लिस्ट का मतलब क्या है कि आपकी फाइनेंशियल एक्टिविटीज, अगर आप ग्रे लिस्ट में हैं तो that means कि आपकी financial activity international monetary system के अगेंस्ट जा रही, नुकसान पहुंचा सकती है। तो अगर आपको इस फाइन ये ग्रे लिस्ट से निकलना है जिसमें आप जून 2018 से हैं, तो आपको ये टेन पॉइंट advisory को मानना पड़ेगा, जो दस के दस पॉइंट है इससे आपको अधेयर करना पड़ेगा। और अगर आपने अधेयर नहीं किया तो मई में रिव्यू होगा और अक्टूबर 2019 तक, मई 2019 में रिव्यू होगा और अक्टूबर 2019 तक हम आपको ब्लैकलिस्ट कर देंगे। और अगर फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने Pakistan को ब्लैकलिस्ट किया तो फिर उसके रेपरकशंस क्या होंगे कि ज़बरदस्त और इन्हेंस्ड फाइनेंशियल स्क्रूटनी हो सकती है Pakistan गवर्नमेंट की। Pakistan की जो सेंट्रल बैंक है उसके खिलाफ पॉसिबल सैंक्शंस रह सकते हैं, यानी उसके लिए काम करना और मुश्किल हो जाएगा। प्लस Pakistan की फाइनेंशियल और क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस को डाउनग्रेड कर दिया जाएगा, उसकी प्रॉपर, देखिए अगर आप ब्लैकलिस्ट हो गए, ठीक है ना, तो ना आपकी कंट्री में आके कोई पैसा इन्वेस्ट करेगा, ठीक है ना, ना ही आप important important international financial institution से क्रेडिट डीलिंग्स कर पाएंगे। बहुत सारी चीज़ों पे आप क्रिपल हो जाओगे फाइनेंशियल। और ऑलरेडी आपके पास इतनी ज़बरदस्त एक्यूट डेप्ट क्राइसिस चल रही है, बैलेंस ऑफ पेमेंट आपका ऑलमोस्ट खत्म होने पे है, बैलेंस ऑफ पेमेंट में केवल इतना पैसा है कि केवल आप एक महीने का इंपोर्ट फाइनेंस कर सकते हो। तो जब आपकी इतनी बुरी हालत है और उसके ऊपर अगर आपको फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने ब्लैकलिस्ट कर दिया तो आप बिल्कुल ही प्रॉब्लम में आ जाएंगे। तो ये एक ऐसी चीज़ है जो Pakistan इस समय अफोर्ड नहीं कर सकता। तो अब ऑब्वियसली Pakistan के ऊपर प्रेशर है, तो Pakistan ने इसके बाद कुछ स्टेप्स लिए हैं, पर वो स्टेप्स कुछ खास माने नहीं जा रहे। Pakistan ने क्या किया है कि भाई सीधी उन्होंने हाफिज सईद के लश्कर तैयबा के दो ऑफशूट्स हैं, जमात उद-दावा और फलाह ई इंसानियत फाउंडेशन को बैंड ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट में डाल दिया गया है। फिर एक मदरसा है बहावलपुर में, उसका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल ले लिया है वहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस ने। कहा जा रहा है कि ये जो मदरसा है वो मौलाना मसूद अजहर के जैश ए मोहम्मद का है, ठीक है। तो ये सब स्टेप्स लिए गए हैं, बट ऑन ग्राउंड इन स्टेप्स का कोई बहुत खास फर्क पड़ने वाला है नहीं, ऐसा कहा जा रहा है। Plus financial action task force का एक और ऑब्जर्वेशन है कि भाई Pakistan शायद इस बात को ये समझ नहीं पा रहा है कि ये जो सपोर्ट दे रहा है ना इन टेरर ग्रुप्स को, जैसे कि आपका अलकायदा, इस्लामिक स्टेट, लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद, ठीक है, ये पूरे दुनिया के इंटरनेशनल सिस्टम के लिए खराब है, पूरी दुनिया की शांति के लिए खराब है। और इसीलिए इस्लामाबाद Pakistan के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो विजिबली ऐसे स्टेप्स ले ताकि इन ग्रुप्स को जो इंफ्रास्ट्रक्चर मिल रहा है, जो फाइनेंस मिल रहा है Pakistan की धरती पे, उस पर ब्लॉक लग सके। और मई 2019 तक Pakistan को इस पे रिजल्ट दिखाने पड़ेंगे, क्योंकि जून में एक रिव्यू होगा इस चीज़ का, और अगर उसमें प्रॉपर रिजल्ट्स नहीं पाए गए तो अक्टूबर 2019 तक इसको ब्लैक लिस्ट में डाला जा सकता है Pakistan को। अब देखते हैं इसमें आगे क्या होता है फ्रेंड्स। ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का कहना है। तो देखिए इस समय पे Pakistan, ये जो आपके हमारे अभिनंदन को जो उन्होंने छोड़ा है विंग कमांडर को, अभिनंदन वर्तमान को, और जो बाकी चीज़ें Pakistan को जो इस समय पे जो लो स्टैंड आपको नज़र आ रहा है ना, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा डर गया है Pakistan इंडिया से। पहले क्या था कि Pakistan के सपोर्ट में बहुत सारे इंटरनेशनल प्लेयर्स बोलते थे, जैसे सऊदी अरेबिया बोलता था, यूएसए बोलता था, चाइना बोलता था। अभी सबने Pakistan को अलग छोड़ दिया है। सब लोगों को पता है कि अगर पुलवामा अटैक करने के बावजूद भी अगर इन कंट्रीज ने Pakistan को सपोर्ट किया तो उनकी इंटरनेशनल स्टैंडिंग भी गिरेगी। इसलिए चाइना ने भी अपने आप को साइड कर लिया, सऊदी अरेबिया ने भी अपने आप को साइड कर लिया, यूएसए ने भी अपने आप को साइड कर लिया। सबने कंडेम किया Pakistan के एक्शन को। हमारी जो एयर स्ट्राइक्स हुई उसको किसी ने भी क्रिटिसाइज नहीं किया। फिर ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कॉन्फ्रेंस में भी इंडिया को बुलाया गया एज अ गेस्ट। तो ये सब देखते हुए और plus financial action task force की वार्निंग, तो Pakistan को ये समझ में आ गया है कि एक तरीके से वो इंटरनेशनली आइसोलेट हो रहा है, तो उसमें बहुत ज़बरदस्त प्रेशर पड़ रहा है इस टाइम पे, इसलिए Pakistan का स्टैंड ऑटोमेटिकली लो हो रखा है इस टाइम पे, ठीक है। तो अब देखिए आगे इसमें किस तरीके से होने वाला है, क्योंकि ऐसे भी कोई विजिबल स्टेप्स Pakistan ने लिए नहीं है कि वो, देखिए सबको पता है कि मौलाना मसूद अजहर Pakistan में है, हाफिज सईद Pakistan में है, Pakistan चाहे तो इनको अरेस्ट कर सकता है, ठीक है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर रहा है। यानी कि अभी भी जो उसका कमिटमेंट है इन टेरर ग्रुप्स को हटाने के लिए, ये बहुत ज़्यादा डाउटफुल है। आगे आने वाले समय में क्या होता है ये देखना बाकी है। क्योंकि जहाँ तक फाइनेंस की बात होती है ना, Pakistan को ऐसा लग रहा होगा इस समय पे कि अभी तो सब कुछ गर्म है, ठीक है, बहुत सारी हॉट न्यूज़ चल रही, जब तक मैं अक्टूबर 2019 तक जब हम तब तक हमको ब्लैकलिस्ट करने की बारी आएगी तब तक हमारे सपोर्ट में चाइना या यूएसए जैसा कोई आ ही जाएगा। चाइना अभी उनके सपोर्ट में बोल नहीं सकता क्योंकि फिर वो सीधे सीधे उसके सपोर्ट में लग जाएगा, क्योंकि अभी अभी पुलवामा अटैक्स हुए हैं, धीरे धीरे चाइना उसकी सपोर्ट में आने लगेगा। तो इस तरीके की स्ट्रैटेजी Pakistan की बहुत सालों से काम कर रही है, शायद इस बार भी काम पड़ जाएगी, क्योंकि अक्टूबर 2019 जब तक आएगा तब तक पुलवामा की यादें लोगों के दिमाग में थोड़ी सी ठंडी हो जाएंगी और उस समय तो Pakistan एक्सपेक्ट करेगा, एक्सपेक्ट करेगा कि इस फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के मैटर पे चाइना उसे सपोर्ट करे, सऊदी अरेबिया उसे सपोर्ट करे। एग्जैक्टली क्या होगा वो उस समय पे देखा जाएगा। फिर safety nets on banning unregulated deposit schemes, इसके बारे में देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक ऑर्डिनेंस है आपका the banning of unregulated deposit schemes ordinance 2019, इसके बारे में मैंने अपनी पहले की current affairs की वीडियो में भी कवर किया है। इससे रिलेटेड जो बिल था उसको लोकसभा में आखिरी दिन पास करा लिया गया, राज्यसभा से वो पास हो नहीं पाया, तो इसको ऑर्डिनेंस की तरह लेके आया गया है। और इसमें साफ साफ गवर्नमेंट ने कहा है कि ऐसी कोई भी deposit स्कीम जो रेगुलेटेड नहीं है, जो किसी प्रॉपर रेगुलेटर के साथ रजिस्टर्ड नहीं है, उसको इलीगल माना जाएगा, बैन किया जाएगा और साथ साथ उस स्कीम को जो भी चला रहा है उसके ऊपर फाइन डाला जाएगा, उसको अरेस्ट किया जाएगा। ये ऑर्डिनेंस जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ के पूरे देश को अप्लाई होता है और तुरंत इमीडिएटली फोर्स में आएगा। और इस ऑर्डिनेंस में तीन तरीके के लोगों के लिए पेनाल्टीज है। एक, जो डिपॉजिट्स मांग रहे हैं लोगों से, सॉलिसिट मतलब डिपॉजिट्स लेने की कोशिश करना। दूसरे, जिन्होंने लोगों से डिपॉजिट लिए हैं। तीसरे, जिन्होंने लोगों से डिपॉजिट लेने के बाद उनको उस पे जो बेनिफिट्स हैं और जो जो टर्म्स थे उस डिपॉजिट लेने के वो नहीं दिए, तो तीसरे कैटेगरी के लोग हुए। तो तीन कैटेगरी के लोगों को इसमें आइडेंटिफाई किया गया है। जो पहले कैटेगरी के लोग हैं, जो लोगों से डिपॉजिट मांग रहे हैं, सॉलिसिट कर रहे हैं एक अनरेगुलेटेड deposit स्कीम का, उनको जेल हो सकती है एक से पाँच साल की और दो से दस लाख का फाइन हो सकता है। दूसरे वो लोग जिन्होंने लोगों से डिपॉजिट ले लिए हैं, उनको जेल हो सकती है दो से सात साल की और तीन से दस लाख का फाइन। तीसरे वो लोग जिन्होंने डिपॉजिट भी ले लिए हैं और फिर उन डिपॉजिट्स को लोगों को वापस नहीं किया है, उनसे रिलेटेड बेनिफिट्स लोगों को वापस नहीं किया है, तो उनसे तीन से दस साल का जेल टाइम हो सकता है। कम से कम पाँच लाख के उनके ऊपर फाइन पड़ेगा और जितने उन्होंने डिपॉजिट लिए हैं ना, उससे दोगुने तक का फाइन उनसे वसूला जा सकता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है फ्रेंड्स। देखिए, हमारे देश में बहुत लोग अनपढ़ हैं, बहुत लोग बैंकिंग सिस्टम को नहीं समझ पाते हैं, बहुत लोगों के पास केवाईसी नॉर्म्स नहीं है, तो उनको शारदा चिट फंड स्कैम जैसी चीज़ों में फंसाना बहुत आसान होता है। बड़े बड़े लोग एक बड़ी डाइसी, बड़ी अच्छी सी आपको इफेक्टिव सी, ल्यूरी सी, एक पता चलता है बिल्कुल आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने वाली कोई स्कीम बना देंगे कि आप इतना पैसा जमा करिए, इतने बाद आपको इतना मिल जाएगा, इतने में इतना डबल हो जाएगा, इतने में इतना डबल हो जाएगा। अब वो बेचारे गरीब गरीब लोग पाँच सौ रुपया कमाया महीने का जमा कर दिया, चार सौ कमाया महीने का जमा कर दिया, इस तरीके से लाखों लोगों ने रुपये जमा कर दिया, वो बहुत सारा करोड़ रुपया हो गया। तो जिसने डिपॉजिट स्कीम बनाई थी उसने लेके पैसा खा लिया। अब इन स्कीम्स का काम क्या होता है कि जैसे जैसे नए नए लोग इनरोल कराते जाते हैं ना, तो पुराने रोल जिन्होंने इनरोल कराया था उनको फायदा वो देते रहते हैं। जब नए रोल इनरोल कराना बंद कर देते हैं ना, तो पुराने लोगों को वो कुछ नहीं दे पाते हैं, क्योंकि ये पैसा कहीं इन्वेस्ट नहीं हो रहा है। डिपॉजिट टेकिंग स्कीम्स में आप रिटर्न किस हिसाब से देते हो? जैसे मान लो आपने किसी बैंक में डिपॉजिट किया किसी पैसे को, मान लो आपने सौ रुपये बैंक में डिपॉजिट किया, उस पर बैंक ने बोला हम आपको दस परसेंट का इंटरेस्ट देंगे, ठीक है, तो बैंक आपको एक सौ दस रुपए देगा, लेकिन बैंक फिर उस सौ रुपए को आगे घुमाएगा अपने कस्टमर्स को, जिसपे वो चौदह या पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट लेगा और बीच में चार परसेंट की वो अपनी मलाई खाएगा।
ऐसे बैंक काम करते हैं। ये शारदा चिटफंड जैसी स्कीम क्या करती है, अनरेगुलेटेड स्कीम्स, कि लोगों से कह देती है कि हम आपको पचास परसेंट रिटर्न देंगे। पर पचास परसेंट रिटर्न कैसे दोगे भाई, जब आप आगे उसको पचहत्तर परसेंट पे घुमाओगे? पर कौन पचहत्तर परसेंट देगा आपको? आप तो लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हो। तो आप उससे पैसा ले तो लोगे, उसको अपनी जेब में डाल लोगे, फिर उसको जो रिटर्न देना है तब तक आप दोगे जब तक नए लोग इनरोल कर रहे हैं उस स्कीम में। जैसे जैसे नए लोग उस स्कीम में उनको ना इनरोल करना बंद कर देंगे, पैसे का फ्लो बंद हो जाएगा, तो पुराने लोगों को पैसा मिलना बंद हो जाएगा, पूरा स्कैम सामने आ जाएगा, फ्रॉड सामने हो जाएगा। ठीक है, तो ये है, तो इस तरीके की चीज़ों को बंद करा जाएगा इस ऑर्डिनेंस के थ्रू। और इस ऑर्डिनेंस ने यह भी बोला है कि जब न्यूज़पेपर्स इस तरीके की किसी भी deposit स्कीम को पब्लिश करेंगे, एडवर्टीजमेंट दिखाएंगे, तो वहां पे उस न्यूज़पेपर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि न्यूज़पेपर पहले वेरीफाई करेगा कि क्या ये deposit स्कीम रेगुलेटेड है कि नहीं है। अगर वो डिपॉजिट स्कीम्स अनरेगुलेटेड है, उसके बाद भी न्यूज़पेपर उसका ऐड दिखा रहा है, तो न्यूज़पेपर के खिलाफ एक्शन हो सकता है। फिर ये ऑर्डिनेंस ये भी बोलता है कि एक सेंट्रलाइज्ड बॉडी बनाई जाएगी जो कि एक ऑनलाइन डाटाबेस रखेगी जिसमें पूरा डाटा होगा लेजिटिमेट डिपॉजिट टेकर्स का, यानी कौन कौन डिपॉजिट ले सकता है लोगों का, उसका पूरा डाटा उस सेंट्रलाइज्ड बॉडी में होगा। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर कोई नया डिपॉजिट टेकिंग एंटिटी आ रही है तो पहले जाके उसको अपने उस सेंट्रलाइज्ड डाटाबेस में अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा, ताकि लोगों को ये इन्फॉर्मेशन हो कि हम जहां पैसा लगा रहे हैं, पहले वो जाके उस सेंट्रल रिपोजिटरी में देख सके कि भाई जहां हम पैसा लगा रखे हैं क्या वो पैसा लेने के लिए लीगल है, क्या वो एलिजिबल है, वो इस सेंट्रल डिपॉजिटरी स्कीम से उनको पता चल जाएगा। तो एक ऐसी सेंट्रल रिपोजिटरी, एक सेंट्रल ऑनलाइन डाटाबेस बनाया जाएगा, ऐसा इस ऑर्डिनेंस में बोला गया, जहां पे लोग जाके चेक कर सकते हैं कि अगर वो किसी डिपॉजिट स्कीम में पैसा लगा रहे हैं तो क्या वो डिपॉजिट स्कीम सही है या नहीं है। और प्लस जिन्होंने फ्रॉडुलेंटली ये डिपॉजिट्स लिए हैं, पैसा लिया है लोगों से, ठीक है, तो उनके एसेट्स को अटैच किया जा सकता है, उन एसेट्स को बेचा जा सकता है, उससे आए हुए पैसों से जिन जिन डिपॉजिटर से उनको पैसा लिया उनका पैसा लौटाया जा सकता है। ठीक है ना, यानी जो लोग इस स्कीम में इलीगल तरीके से पैसा लोगों से वसूल रहे हैं उनके एसेट्स को बेच के जिन लोगों से पैसा लिया है जितना हो सके उन लोगों का पैसा लौटाने की कोशिश की जाएगी। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि लोकसभा ने इस बिल को पास कर, पास कर दिया वॉइस वोट से आखिरी दिन, लेकिन ऑब्वियस सी बात है राज्यसभा में पास हो नहीं पाया इंटरिम बजट सेशन में। ठीक है, अब इसमें कौन कौन सी स्कीम्स आ जाती हैं भाई, देखिए चिट फंड स्कीम्स आ जाती हैं, गोल्ड स्कीम्स आ जाती हैं, ये पूरा शैडो बैंकिंग सिस्टम का पार्ट है। ठीक है, और गवर्नमेंट रेगुलेटर्स के बाहर था, इसलिए लोग इसमें बेवकूफ बन जाते थे, खासकर वो लोग जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, अनऑर्गेनाइज सेक्टर मतलब जो ठेला लगाते हैं चाट का, ठीक है, जो अपने सर पे रह के इमिटेशन ज्वेलरी बेच रहे हैं, कि वो किसी भी तरीके से अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम नहीं करते हैं। ठीक है ना, जैसे for example daily wage labourer हो गया, वो 500 की दिहाड़ी पे काम करता है, तो उसमें से कई लोग तो होते हैं कि 500 की दिहाड़ी पे काम कर रहे हैं, दिन दिन के 100 रुपये बचा रहे हैं, 30 दिन के 3000 रुपये लगाए और जाके ऐसे किसी स्कीम में लगा दिया जो उनको कभी वापस नहीं मिलेंगे। अब उस इंसान के लिए 3000 रुपये कितनी वैल्यू रखते हैं जो कि ये लोग खा जाते हैं डिपॉजिट टेकर्स वाले। तो इस तरीके की स्कीम्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इंडिया में, क्योंकि इंडिया में लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, तो उनको बचाने की जिम्मेदारी गवर्नमेंट की है। और ये बहुत ही कह सकते हो प्रोग्रेसिव लेजिस्लेशन है, जितनी जल्दी बिल में कन्वर्ट हो जाए, लॉ में कन्वर्ट हो जाए, उतना अच्छा रहेगा। इसको सक्सेसफुल बनाने के लिए इसका प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन ज़रूरत है। ब्यूरोक्रेट्स को ऑन ग्राउंड रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा ताकि ये चीज़ ठीक तरीके से अप्लाई हो सके। अब कैसे अप्लाई होगी, क्या होगी, ये समय बताएगा। फिर एक चीज़ आ गई है फ्रेंड्स, Decolonising Chagos. अब देखिए शागोस आर्किपेलाजो फ्रेंड्स आपका इंडियन ओशन में है। इस शागोस आर्किपेलाजो की न्यूज़ को मैंने एक या दो दिन पहले कवर भी किया था। अगर आप मेरे current affairs को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो आपने इस न्यूज़ को देखा होगा। तो शागोस आर्किपेलाजो इंडियन ओशन में फ्रेंड्स मॉरिशस के पास है। आप जाके मैप में इसको चेक करिए। मैंने इंटेंशनली इसको, इसकी लोकेशन को नहीं डाला ताकि आप खुद जाके मैप में देखें। तो इंडियन ओशन में देखिए क्या है फ्रेंड्स कि इस आर्चिपेलाजो को मॉरिशस क्लेम कर रहा है। मॉरिशस कह रहा है कि ये हमारा है। हुआ ये फ्रेंड्स कि मॉरिशस को 1968 में मिली आज़ादी, और मॉरिशस की 1968 की आज़ादी से तीन साल पहले 1965 में ब्रिटेन ने इस शागोस आर्किपेलाजो का कंट्रोल मॉरिशस से ले लिया और लगभग 1500 लोग इस शागोस आर्किपेलाजो में रह रहे थे जिनको निकाल के मॉरिशस भेज दिया गया। और अब मॉरिशस ये कह रहा है कि जिस कंडीशन के अंदर हमसे ब्रिटेन ने ये आर्किपेलाजो लिया था वो कंडीशंस बहुत इमोरल थी, बहुत अनएथिकल थी। हम उस समय इंडिपेंडेंट नहीं थे, हमारा फायदा उठाया, हमें बेवकूफ़ बनाया और हमसे हमारे आइलैंड्स को छीन लिया जो कि हमको वापस मिलने चाहिए। अब ब्रिटेन ऑब्वियसली बात है इनको वापस देना चाहेगा नहीं। आप देखोगे आज की डेट में बहुत सारी ऐसी टेरिटरीज है फ्रेंड्स जो कॉलोनियली फ्रांस के पास थी, स्पेन के पास थी, ब्रिटेन के पास थी, वो आज भी उनके पास है। यानी कॉलोनियलिज्म का एक जागता हुआ उदाहरण कह सकते हो आप शागोस आर्चिपेलाजो को, क्योंकि देखा जाए तो लीगली ये मॉरिशस के पास ही रहना चाहिए। अब ये चीज गई थी अभी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने पूरी कोशिश की थी कि ये चीज़ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ना जा पाए ब्रिटेन ने, बट ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चली गई और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने अभी अभी ये रूलिंग दी है कि भाई ब्रिटेन को शागोस आर्चिपेलाजो को मॉरिशस को वापस कर देना चाहिए। लेकिन अब ये जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पास गया था ना, ये advisory ओपिनियन के लिए गया था, तो ब्रिटेन ने तुरंत पलट के बोला कि ये एक advisory ओपिनियन है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का, ये कोई जजमेंट नहीं है। ठीक है, अब बात ये फ्रेंड्स, लेट नाइनटीन सिक्सटीज ने यूएस ने एक मिलिट्री बेस बना रखा है। शागोस आर्किपेलाजो का जो सबसे बड़ा आइलैंड है डियागो गार्सिया, वहां पे यूएस का एक बहुत बड़ा मिलिट्री बेस है और 2016 में ब्रिटेन ने उस मिलिट्री बेस की लीज को 2036 तक बढ़ा दिया। अब मॉरिशस का ये कहना है कि हमारा ये कोई इंटेंशन नहीं है कि हमको उस मिलिट्री बेस को वहां से हटाना है, आप बस उस आइलैंड का कंट्रोल हमें दे दीजिए। यानी पहले यूएस उसको लीज पे दे, पहले ब्रिटेन लीज पे दे रहा था यूएस को, आप कंट्रोल हमें दे दीजिए, हम यूएसए को उसको लीज पे देंगे, हमें वो मिलिट्री बेस वहां से नहीं हटाना है, बस ये आर, हमारे आइलैंड्स हमको लौटा दीजिए, ये पूरा का पूरा शागोस आर्किपेलाजो हमारा है, ये हमें लौटा दीजिए।
और ब्रिटेन इतनी आसानी से कहाँ देने वाला है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये पूरा बहस चल रहा है, ठीक है ना। और Indian international court of justice ने बोला है कि जो जिस कंडीशंस में 1965 में Chagos आर्किपेलागो मॉरिशस से लिए गए थे ये गलत थी, कॉलोनियल लीगेसी को दिखाता है और इसीलिए ब्रिटेन को पूरी जिम्मेदारी के साथ ये मॉरिशस को लौटा देने चाहिए, ठीक है। अब क्या होगा क्या नहीं होगा, यहाँ पे इंडिया भी ऑफिशियली मॉरिशस के सपोर्ट में है फ्रेंड्स। इंडिया भी ये बोल रहा है कि ये जो ब्रिटेन आर्ग्यूमेंट्स दे रहा है कि Chagos आर्किपेलागो उसका है, ये आर्ग्यूमेंट पूरी तरीके से सही नहीं है फ्रेंड्स। अब इसका कितना फ़र्क आएगा कितना फ़र्क नहीं आएगा, देखिए आईसीजे की रूलिंग बाइंडिंग तो है नहीं ब्रिटेन के ऊपर, अगर वो जजमेंट भी होता तो भी उसके ऊपर बाइंडिंग नहीं होता, लेकिन हाँ उसका एक सॉफ्ट पावर ज़रूर है। उसका एक कहते हैं ना कि अब आईसीजे ने ऐसी रूलिंग दी है तो एक मॉरल प्रेशर आ गया है ब्रिटेन के ऊपर कि भाई बिल्कुल सही बात है, सबको पता है कि ब्रिटेन एक कॉलोनियल पावर रही है, पूरी दुनिया पे इसने राज किया और आज भी इसकी बहुत सारी टेरिटरीज फॉरेन में हैं, प्रेजेंट हैं, और उनमें से एक Chagos आर्किपेलागो है जो इसको मॉरिशस को वापस करना चाहिए। प्लस जिन 1500 लोगों को इसने 1965 में हटा के मॉरिशस वापस भेजा था, उनके, उनके जो अभी की लीनेज है उनको प्रॉपर कंपनसेशन देना चाहिए, इसकी बात भी उठ रही है। प्लस Chagos आर्किपेलागो के पास आके मॉरिशस को फिशिंग राइट्स मिलने चाहिए, तो ये सब चीज़ें कही जा रही हैं फ्रेंड्स। अब कितना होगा कितना नहीं होगा ये तो बस समय ही बताएगा, बट आईसीजे की ये रूलिंग आई थी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एक मॉरल विक्ट्री है ये मॉरिशस के लिए और एक मॉरल डिफीट है ये किसके लिए, यूनाइटेड सॉरी इंग्लैंड के लिए। अब इसमें आगे क्या होगा ये तो समय ही बताएगा। तो ये था फ्रेंड्स पूरा टॉपिक, ये कुछ इंपॉर्टेंट आज के एडिटोरियल्स थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। I hope इससे थोड़ा बहुत फ़ायदा आपको हुआ हो। अगर इससे थोड़ा बहुत भी आपको फ़ायदा हुआ हो तो मेरे लिए काफ़ी खुशी की बात है फ्रेंड्स। कल मोस्ट प्रॉब्ली current affairs नहीं आएंगे फ्रेंड्स, मंडे को मैं सारे current affairs लेके आऊँगा। देखिए सैटरडे था आज, पीआईबी रिलीजेस के 12 थी और पाँच सात आठ पीआईबी रिलीजेस कल आएंगी संडे को, जिसमें से इंपॉर्टेंट पॉलिसी डिसीजंस किसी में भी नहीं होंगे। इसलिए मंडे से हम लोग फिर से अपने current affairs के उसमें आ जाएंगे, संडे के current affairs मैं पब्लिश नहीं करूंगा। So thank you for watching this video friends. अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें फ्रेंड्स, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दें, आपके ट्विटर हैंडल्स हैं अगर वहाँ पे शेयर कर दें, अपने फेसबुक प्रोफाइल पे शेयर कर दें, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग इनको देखेंगे उतनी ही ज़्यादा मुझे मदद मिलेगी, उतना ही ज़्यादा मुझे आप कह सकते हो कि इंस्पिरेशन मिलेगा कि मैं और वीडियोस बना पाऊँ फ्रेंड्स, क्योंकि जब ज़्यादा लोग देखते हैं तो ऑटोमेटिक इंस्पिरेशन मिलता है। So thank you for watching this video friends. अच्छी लगी हो तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। कमेंट्स के थ्रू बताइए वीडियोस कैसी लग रही हैं, कोई सजेशन हो कि प्रॉपर चेंजेस लाने हो तो वो भी आप विदाउट एनी हेजिटेशन बता सकते हैं। Good bye.